जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। आज की डेट में लेकर आया हूं आप सभी के लिए एक ऐसी वैकेंसी के बारे में जानकारी जो कि जिसका फॉर्म अभी भी अप्लाई किया जा रहा है और इसके बारे में मैंने आपको पहले भी जानकारी दे दिया था। तो जितने भी छात्र अभी तक वो वीडियो नहीं देखें, आप इस वीडियो देखकर पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं किस तरह की ये वैकेंसी है और कौन से छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया था चौदह छः दो हज़ार चौबीस की डेट में और यहाँ पर आप देखिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें साथियों आपको अप्रेंटिसशिप के पद देखने को मिल जाते हैं, जिसमें बहुत सारे ट्रेडों को अंतर्गत यहाँ पर आपको भर्ती देखने को मिल रही है। तो साथियों यहाँ पर आप नीचे आ जाते हैं स्क्रॉल करते हुए, तो इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी देखने को मिल जाती है, कौन से छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और किन किन ट्रेडों पर यह भर्ती निकल के आ रही है। तो नीचे आ जाते हैं तो सबसे पहले आपको हेडिंग देखने को मिलता है टेक्नीशियन यहाँ पर योग्यता का। तो साथियों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो टेक्निकल इसकी योग्यता रखी गई है, किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त संस्था से विभिन्न शाखाओं से, जैसे कि यहाँ पर फीटर ट्रेड हो गया, टर्नर हो गया, मशीनिस्ट हो गया, मशीनिस्ट ग्राइंडर हो गया, वेल्डर ट्रेड हो गया, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक हो गया। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो इलेक्ट्रीशियन है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, इलेक्ट्रोप्लेटर है, रेफ्रिजरेशन है, इसके बाद ड्राफ्टमैन मैकेनिक है, सीट मेटल वर्कर है, कोपा ट्रेड है, पासा ट्रेड है। इन सभी ट्रेडों से आपने यदि आईटीआई का कोर्स कंप्लीट कर रखा है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और एक और शर्त यहाँ पर रखी गई है कि आपका जो कोर्स कंप्लीट होना चाहिए वो 2021, 2022 या 2023 में ही होना चाहिए। चाहे आपने एनसीवीटी से आईटीआई कर रखा है या एससीवीटी से, दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर साफ तौर पे लिखा गया आप पढ़ सकते हैं राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रमाण पत्र या राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रशिक्षण अभ्यर्थी जो कि आईटीआई धारा के वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। और एक और चीज़ इन्होंने बता रखा है, बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो कि 2024 में उनका अभी तक रिजल्ट नहीं आया, अपेयरिंग वाले हैं, उनको भी बहुत सारे कंफ्यूजन आते हैं क्या हम अप्लाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो अपेयरिंग वालों के लिए यहाँ पर साफ तौर पे लिखा गया रिजल्ट अवेटेड, मतलब कि यहाँ पर आप वेट कर रहे हैं, आप रिजल्ट का रिजल्ट नहीं आया है, तो ऐसे अभ्यर्थी जो है इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। यदि आपका फॉर्म आपने एग्जाम दे रखा है और आपका रिजल्ट आ चुका है और आप पास हैं, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आ जाते हैं साथियों स्क्रॉल करते हुए, तो शैक्षिक योग्यता में यहाँ पर बता रखा है, जो कि मैंने आपको पहले बता रखा है, आईटीआई का यहाँ पर भर्ती निकल के आ रही है, तो आपका आईटीआई यहाँ पर कंप्लीट होना चाहिए, जो भी मैंने आपको ट्रेड बताया। और बाकी हाई स्कूल की यदि बात करें तो ये आपका विज्ञान और गणित से होना चाहिए और टेन प्लस टू सिस्टम से अंतर्गत होना चाहिए, ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद साथियों आप नीचे आ जाते हैं स्क्रॉल करते हुए, तो इसके बारे में और भी बहुत सारी जानकारी देखने को मिल जाती है यदि फॉर्म आप अप्लाई कर रहे हैं तो। सबसे यहाँ पर बड़ी चीज़ मैं आपको बता दूं जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, इसमें केवल भारतीय ही फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। मतलब कि आप यदि किसी भी राज्य के अंतर्गत आते हैं तो आप इस चाहें तो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अदर छात्र जो अदर यहाँ पर हैं, जैसे कि ये भारत के लिए, तो भारत में जितने भी यहाँ पर राज्य हैं उसमें के अंतर्गत आप आते हैं तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आ जाते हैं साथियों स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर आपको विकलांग श्रेणी के अंतर्गत आते हैं तो आपको छूट भी देखने को मिलती है, जो कि गवर्नमेंट के अंतर्गत जो भी छूट है। बाकी साथियों यहाँ पर यदि बात करें उम्र की कि कितने उम्र के लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो यहाँ पर साथियों आप ध्यान से पढ़िएगा। यहाँ पर साफ तौर पर लिखा गया कि अभ्यर्थी का आयु दिनांक दो सात दो हज़ार चौबीस को सत्ताईस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए और जो छात्र अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के अंतर्गत आते हैं उनको पाँच साल का छूट है और अन्य पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत जो छात्र आते हैं उनको तीन साल का छूट है और विकलांग श्रेणी के अंतर्गत जो छात्र आते हैं उनको यहाँ पर दस साल की छूट देखने को मिल जाती है। बाकी यदि बात करें प्रशिक्षण आपका कब तक कराया जाएगा, तो इसमें एक साल की ट्रेनिंग यहाँ पर दी जाएगी। अब बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने का लिंक मैं आपको दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां पर साथियों एक क्लिक करके आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे और वहां से आप आसानी से फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और ये जो अप्लाई कब से कब तक किया जा रहा है, तो अठारह जून से फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और दो जुलाई दो हज़ार चौबीस तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो अभी आपके पास समय है, आप चाहें तो अप्लाई कर पाएंगे। यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दूसरी चीज़ ये ध्यान रखिएगा, इसमें जो चयन प्रक्रिया यहाँ पर रखी गई है ये मेरिट बेस पे रखी गई है, तो कोई भी किसी भी तरह का एग्जाम नहीं कराया जाएगा। और साथियों ये अप्रेंटिसशिप का फॉर्म है, तो सबसे पहले आपको अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है यदि आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो। तो रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप एक छोटी सी वीडियो देखेंगे, उसके बाद आप मोबाइल के द्वारा भी रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। बिल्कुल आसान है, कोई भी यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। और कोई भी किसी भी तरह का दिक्कत होता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी।